अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का यानी मई वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जो आर्टिकल है आ, उसका टॉपिक है new provinces यानी नए सूबे बाय उमैर जावेद। उमैर जावेद ने इसे लिखा है और यहाँ पे एक चीज़ को नोट करें कि हमारे पास new provinces के आगे क्वेश्चन मार्क है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये इंडिकेट कर रहा है कि क्या नए सूबे मतलब कुछ नए सूबे बनाने की बात हो रही है। Fine. So without wasting any time, let's get started. A proposal to create new provinces grabbed headlines in mid-April as former finance minister Miftah Ismail and several others advocated for converting existing administrative divisions to provinces. नए सूबे बनाने की तजवीज़ अप्रैल के वस्त में सुर्खियों में आ गई, जैसा कि साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल और कई दीगर ने मौजूदा इंतज़ामी डिवीज़नों को सूबों में तब्दील करने की वकालत की। ठीक है? If implemented, this would create 38 provinces out of the current four. कि अगर इसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है इस तजवीज़ को तो क्या होगा कि जो अब चार सूबे हैं ना ये अठतीस सूबे बन बन जाएंगे। ठीक है? The idea itself is not new, यानी कि ये एक नया आइडिया नहीं है, ये ख्याल नया नहीं है। Having been suggested by several others at various points, most notably by Imran Khan in September last year. कि ये ख्याल बज़ात खुद कोई नया नहीं है जिसे कई दूसरे लोगों ने मुख्तलिफ़ नकात पर तजवीज़ किया, ख़ास तौर पर गुज़श्ता साल सितंबर में इमरान खान ने। ठीक है? The logic given is reasonably straightforward. Geographic scale and population pressures make governing large provinces very difficult. Reasonably का मतलब होता है माकूल तौर पर। तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि दी गई मंतिक माकूल हद तक सीधी है। जुग्राफियाई पैमाने और आबादी का दबाव बड़े सूबों पर हुकूमत करना बहुत मुश्किल बना देता है। If one agrees that decision making and ensuring delivery of basic services is better served by being geographically closer to citizens, then making new provinces helps achieve that goal. कि अगर कोई इस बात से इत्तफाक करता है कि फ़ैसला साज़ी और बुनियादी खिदमात की फ़राहमी को यकीनी बनाना जुग़राफ़ियाई तौर पर शहरियों के करीब रहकर बेहतर तौर पर पेश किया जाता है, तो नए सूबे बनाने से इस मकसद को हासिल करने में मदद मिलती है। At current population numbers, an independent Punjab would be the 12th, Sindh the 29th, and KP, Khyber Pakhtunkhwa, the 39th most populous country in the world. कि मौजूदा आबादी के आदाद शुमार पर एक आज़ाद पंजाब बारहवें, सिंध उनतीसवें और खैबर पख्तूनख्वा दुनिया का उनतालीसवां सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क होगा।
ठीक है, यानी इससे कम आबादी वाले मुल्क हैं जितनी आबादी के हमारे सूबे हैं। ठीक है, With these numbers, it makes sense why the status quo is unwieldy and contributes to large internal differences in the quality of services like health and education. Status quo का एक मीनिंग हमारे पास होता है करंट सिचुएशन, ठीक है, मेंटेनिंग द करंट सिचुएशन, और अनविल्डली यानी बेलगाम, ठीक है। सो, इसका मतलब ये हुआ कि इन नंबरों के साथ ये समझ में आता है कि जमूद क्यों नागवार है और सेहत और तालीम जैसी खिदमात के म्यार में बड़े दाखिली फ़र्क में हिस्सा डालता है। The most developed districts in Punjab, for example, have human development numbers that resemble middle income countries, while the poorest districts diverge sharply in the other direction. मिसाल के तौर पर पंजाब के सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता अज़ला में इंसानी तरक्की के अदाद शुमार अदाद शुमार हैं जो दरमियानी आमदनी वाले मुल्क से मिलते जुलते हैं, ठीक है, जबकि गरीब तरीन अज़ला तेज़ी से दूसरी सिमत मोड़ देते हैं। सो, अब हम आज के इम्पोर्टेंट मीनिंग्स देखते हैं। स्टेटस को यानी बहालत असली या बहालत साबिक, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच के हिसाब से नाउन है और इसके सिनोनिम्स होते हैं state of affairs, status, circumstances. और सेंटेंस में देखें तो she wants to maintain the status quo, कि वो चाहती है कि जो उसकी साबिक हालत है वही रहे, ठीक है, मतलब उसी को मेंटेन करना चाहती है। विल्ड यानी मर्ज़ी, ये विल की एक फॉर्म है, पास्ट पार्टिसिपल। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच के हिसाब से ये वर्ब है और इसके सिनोनिम्स डिक्री, ऑर्डर या ऑर्डेन होगा। और इसके सेंटेंस में यूज़ देखें तो she willed the magic to hit its target, कि उसने मतलब जो मैजिक था उसको अपनी मर्ज़ी से उसके टारगेट पे हिट करने के लिए आ, उसकी मतलब अपनी मर्ज़ी उसमें शामिल की है, something like that. Arena, arena कहते हैं मैदान को, ये हमारे पास नाउन होते हैं और सिनोनिम्स इसके स्टेडियम, एम्फीथिएटर, कोलिजियम, ठीक है। और Congress became an arena of opposing views, ये इसका सेंटेंस है। इसका मतलब ये हुआ कि कांग्रेस मुखालिफ जो व्यूज़ हैं, मुखालिफ जो नज़रियात हैं, उनका मैदान बन चुके हैं। अपहोल्ड्स बरकरार रखना रखता है, ये वर्ब है और इसके सिनोनिम्स हमारे पास कंफर्म, इंडोर्स या सस्टेन होते हैं। और अगर सेंटेंस में देखें तो he took an oath to uphold the constitution, कि उसने इस बात की ओथ ली या इसकी कसम उठाई कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को, आइन को बरकरार रखेगा। मेयरली, महज, ये एडवर्ब है और ओनली, प्योरली, सोलली ये इसके सिनोनिम्स हैं। And it is not merely a job but a way of life, कि ये सिर्फ एक नौकरी नहीं है, ये एक ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। साइटिंग, हवाला देना, ये वर्ब है। And quote, reproduce, refer to. She cited three reasons why people get into debt, कि उसने तीन वजूहात बताई, जिन वजूहात का हवाला दिया जिनकी वजह से लोग डेप्ट यानी कर्ज़ में फंसते हैं। पलेटेबल, इसका मतलब होता है लजीज, ये एडजेक्टिव है और टेस्टी, एपेटाइजिंग, ईटेबल ये इसके सिनोनिम्स हैं। The restaurant's chicken dishes are quite palatable, कि जो रेस्टोरेंट की चिकन की जो डिशेस हैं ना वो काफ़ी लजीज हैं। ये मीनिंग्स हैं एंड या आप इस टेबल का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि बाद में इसे पढ़ा जा सके। फाइन, सो अब हम अपने आर्टिकल को रिज्यूम करते हैं। Okay, new provinces should not be willed into existence just on administrative and developmental grounds, कि सिर्फ इंतज़ामी और तरक्याती बुनियादों पर नए सूबों का क़याम नहीं होना चाहिए। We can all sorry we can call this developmental or administrative reason for new provinces, कि इसे हम नए सूबों की तरक्की या इंतज़ामी वजह कह सकते हैं। It is compelling but arguably only in a vacuum, ये मजबूर है लेकिन दलील से सिर्फ एक खला में, यानी हम सिर्फ बातों में तो कह सकते हैं कि ये बहुत परफेक्ट एक चॉइस है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। A proposal to create new provinces is ultimately a political purpose or political proposals, okay? कि सिर्फ नए सूबे बनाने की तजवीज़ बिलआखिर सियासी तजवीज़ है, पॉलिटिकल है ये। It seeks to change how people engage with the state, proposes changes to existing boundaries and legal jurisdictions, and if successful, will lead to far-reaching changes in the way that legislatures such as the Senate will function. कि ये इस बात को तब्दील करने की कोशिश करता है कि लोग किस तरह रियासत के साथ मुंसलिक होते हैं, मौजूदा हदूद और कानूनी दायरा इख्तियार में तब्दीलियों की तजवीज़ पेश करता है और अगर कामयाब हो जाता है तो मुकन्निना जैसा कि सेनेट के काम करने के तरीके में दूररस तब्दीलियाँ लाएगा।
मतलब बहुत दूर तक तब्दीलियाँ लाएगा। Development in and giving uh, effective welfare to citizens is a large part of politics, but it is not only the aspect to it. Uh, मतलब एस्पेक्ट का मतलब तो होता है ना पहलू। तो इसका मतलब ये हुआ कि तरक्की और शहरियों को मौसर बहबूद देना सियासत का एक बड़ा हिस्सा है, लेकिन ये इसका वाहिद पहलू नहीं है। Politics is also about the representation of cultures and ideas, कि सियासत सकाफ़तों और नज़रियात की नुमाइंदगी के बारे में भी है। द क्रक्स यानी खुलासा। Here is the relationship between ethnicity, provincial boundaries and politics. यहाँ की जड़ नस्ली, सूबाई सरहदों और सियासत के दरमियान ताल्लुक़ है। While Pakistan's main language groups have histories going back many centuries, the provinces in their current shape are relatively modern creations. अगरचा पाकिस्तान के मरकज़ी ज़बान के गिरोहों की तारीख बैक मैनी कंट्रीज़ सेंचुरीज़, तो पाकिस्तान की मरकज़ी ज़बान के गिरोहों की जो तारीख़ें हैं वो कई सदियों पुरानी हैं, लेकिन मौजूदा शक्ल में सूबे निस्बतन जदीद तख्लीक़ात हैं। They are administrative entities created through colonial rule, either directly KP and Sindh or indirectly through the impact of partition and independence, Punjab and Balochistan. यहाँ भी ये बात हो रही है कि वो इंतज़ामी इदारे हैं जो नौ आबादियाती हुक्मरानी के ज़रिए बनाए गए, या तो बराह रास्त के पी और सिंध यानी खैबर पख्तूनख्वा और सिंध, या बिलवास्ता तकसीम और आज़ादी पंजाब और बलूचिस्तान के असरात हैं। ठीक है, उसके बाद है सिंस इंडिपेंडेंस, कि आज़ादी से मतलब जब से इंडिपेंडेंस हुई है, आज़ाद हुए हैं, the governing structure and laws determining the lives of most people living in them have not changed drastically. Drastically का मतलब होता है सख्ती से, ठीक है, ये ख़ास तौर पर। तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि आज़ादी के बाद से हुक्मरानी का ढांचा और इनमें रहने वाले ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगियों का तयन करने वाले कानून कवानीन में कोई ख़ास तब्दीली नहीं आई है। This continuity ensures the role of province as the main arena of politics. ठीक है, यहाँ पे जो अरीना है इसका मतलब मैदान है, ठीक है, इंश्योर्स मतलब यकीनी बनाना। तो ये तसलसल सूबे के किरदार को सियासत के अहम मैदान के तौर पर यकीनी बनाता है। Under the British, the most prominent types of politics that allowed for even limited public participation was at the provincial level. कि अंग्रेज़ों के दौर में सियासत की सबसे नुमायाँ किस्म जिसमें अवामी सतह पर भी महदूद शिरकत की इजाज़त थी वो सूबाई सतह पर थी। ठीक है, language and religious conflicts Uh, played themselves out through provincial elections, ultimately contributing towards partition and independent statehood. कि सूबाई इंतखाबात के ज़रिए ज़बानी और मजहबी तनाज़ात ने खुद को ख़त्म कर दिया, बिलआखिर तकसीम और आज़ाद रियासत के लिए किरदार अदा किया। Post independence, the province's status as an arena of politics continued and ethnicity, due to provincial boundaries overlapping with linguistic communities, increasingly became the main currency of that politics. Post मैंने इसका आपको पहले भी बताया था कि प्री मतलब होता है पहले और पोस्ट मतलब होता है बाद में, ठीक है। तो यहाँ पे बात हो रही है पोस्ट की। तो आज़ादी के बाद सियासत के मैदान के तौर पर सूबे की हैसियत बरकरार रही और नस्ली यानी सूबाई सरहदों के लसानी बरादरियों के साथ ओवरलैप होने की वजह से तेज़ी से इस आ, सियासत की अहम करेंसी बन गई। For better or worse, province-based ethnic politics became synonymous with democratic politics and acted as an opposing force to centralization under various forms of authoritarian rule. बेहतर या बदतर, सूबे पर मबनी नस्ली सियासत जमहूरी सियासत का मुतरादिफ बन गई और इसने आमराना हुक्मरानी की मुख्तलिफ़ जो शक्लें हैं, मुख्तलिफ़ शक्लों के तहत मरकज़ियत की मुखालिफ क़ुव्वत के तौर पर काम किया। The outcome of this conflict, outcome, outcome का मतलब होता है नतीजा, कि इस तनाज़े का जो नतीजा है eventually led to the type of federalism that undergirds Pakistan's constitution. ठीक है, तो यहाँ भी बात ये हो रही है कि इस तसादुम का नतीजा आखिरकार वफा जो वफाकियत है हमारी, वफाकियत की इस किस्म की सूरत में निकला जो पाकिस्तान के आइन को ज़ेर करता है, अंडरगिर्ड्स यानी ज़ेर करता है। Pakistan's current constitution is thus largely the product of center province conflicts from the early 1900s till 1971. Pakistan का मौजूदा आइन इस तरह 1900 की दहाई के अवाइल से लेकर 1971 तक मरकज़ सूबों के तनाज़ात की पैदावार है। It upholds administrative and developmental rights further granted through the 18th Amendment, but also cultural rights through the definition of provincial boundaries, linguistic rights and quotas. तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि ये इंतज़ामी और तरक्याती हकूक़ को बरकरार रखता है जो मज़ीद अठारहवीं तरमीम के ज़रिए अता किए गए हैं, बल्कि सूबाई हदूद, लसानी हकूक़ और कोटा की तारीफ़ के ज़रिए सकाफ़ती हकूक़ भी फ़राहम किए गए हैं।
This, in other words, popular culture and popular grievances find their legal representation through the Constitution. दूसरे लफ्ज़ों में मकबूल सकाफ़त और अवामी शिकायत आइन के ज़रिए अपनी कानूनी नुमाइंदगी हासिल करती हैं। कंटेस्टेड यानी मुकाबला करना या बामुकाबला। Political parties campaign on linguistic and ethnic grounds in provinces in an attempt to protect or expand what the central state offers. सियासी जमातें सूबों में लसानी और नस्ली बुनियादों पर मुहिम चलाती हैं ताकि मरकज़ी सियासत की पेशकश की हिफाजत या तौसी की कोशिश की जा सके। A cynical take on this is that political parties manipulate people's belief, uh, beliefs and identities to seek power for a small set of upper class leaders. Cynical मज़मूम को कहते हैं तो इस पर एक मज़ाहिका केस नुक्ता नज़र ये है कि सियासी जमातें आला तबके के लीडरों के लिए एक छोटे से लीडरों के एक छोटे से सेट के लिए इक़्तिदार हासिल करने के लिए लोगों के अकायद और शनाख्त को तोड़ती हैं। A more benign take is that political parties are channels for people's cultural beliefs and ideas, especially when beliefs and ethnic identities. Sorry, where was I? Yeah, where belief and ethnic entities correlate with inequality and injustice. कि इससे ज़्यादा महज़ब नुक्ता नज़र ये है कि सियासी जमातें लोगों के सकाफ़ती अकायद और नज़रियात के लिए ज़राए हैं। ठीक है, ख़ास तौर पर स्पेशली यानी ख़ास तौर पर जब अकायद और नस्ली शनाख्तें अदम मसावत और नाइंसाफ़ी से मुंसलिक हों। Either way, बहरहाल, the status quo of having just four provinces is not merely a product of a century-long administrative inertia, but also the product of active language and cultural politics. Inertia होता है जुड़ता, ठीक है, तो यहाँ पे मीनिंग ये हुआ कि बहरहाल चार सूबों, सिर्फ चार सूबों का जमूद ना सिर्फ एक सदी पर मुहित इंतज़ामी जो जुड़त है, मतलब उसका जो जुड़े हुए आपस में, उसका नतीजा है, बल्कि फ़आल ज़बान और सकाफ़ती सियासत का नतीजा भी है। What does this mean for large scale changes to existing provinces? कि मौजूदा सूबों में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का क्या मतलब है? In simple terms, new provinces should not be willed into existence just on administrative and developmental grounds. सादा अल्फाज में नए सूबे सिर्फ इंतज़ामी और तरक्याती बुनियादों पर वजूद में नहीं आने चाहिए। Rather, the creation of new provinces should also accurately reflect people's ideas about political boundaries, the form of the state, and how they are tied to their cultural and symbolic representation.
यहाँ पे बात ये हो रही है कि इन मसाइल पर रेदर बल्कि नए सूबों के क़याम से सियासी सरहदों, रियासत की शक्ल और इनके सकाफ़ती और इलामी जो अलामती नुमाइंदगी है उससे मुतल्लिक लोगों के ख़यालात की भी दुरुस्त अक्कासी होनी चाहिए। The only way to gauge people's ideas on these issues is through popular vote. कि इसका uh, जो ये मसले हैं, इन मसाइल पर लोगों के ख़यालात का अंदाज़ा लगाने का वाहिद तरीक़ा मकबूल वोट के ज़रिए है। ठीक है, यानी सबके वोट लिए जाएँ। The only link between people's ideas and popular vote is a political party. कि जो अवाम के ख़यालात और अवामी वोट के दरमियान वाहिद कड़ी सियासी जमात है। If a political campaigns against the, uh, the breakup of a province, citing loss of a cultural representation and wins, this should not be suppressed because the developmental case for new provinces is deemed more intellectually compelling. Citing मतलब हवाला देना, डीम्ड मतलब समझा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई सियासी जमात किसी सूबे के टूटने के ख़िलाफ़ मुहिम चलाती है, सकाफ़ती नुमाइंदगी के नुकसान का हवाला देते हुए और जीत जाती है, तो इसे दबाया नहीं जाना चाहिए क्योंकि नए सूबे के लिए तरक्की का मामला ज़्यादा फ़िक्री तौर पर मजबूर समझा जाता है। Does this mean that more provinces are not possible in the future? क्या इसका मतलब ये है कि मुस्तकबिल में मज़ीद सूबे मुमकिन नहीं? These are fleeting indications that the currency of politics is changing. Fleeting मतलब आर्जी, वक्ती इशारे मिल रहे हैं कि सियासत की करेंसी बदल रही है। The conflicts that shaped politics and law between the partition of Bengal in 1905 to the secession of Bengal in 1971 are still present, though more muted with generational change. 1905 में बंगाल की तकसीम से लेकर 1971 में बंगाल की अलहदगी के दरमियान सियासत और कानून की शक्ल देने वाले तनाज़ात अब भी मौजूद हैं। हालांकि नस्ल दर नस्ल तब्दीली के साथ तब्दीली के साथ ज़्यादा खामोश हैं। Post ethnic post ethnic identities of various forms continue to evolve. कि जो मुख्तलिफ़ शक्लों के बाद जो नस्ली शनाख्तों का इर्तिक़ा जारी है। In some places they may take the form of civic identification, as for uh, in for example in Karachi, and in other places a more aggressive national identity or what we colloquially call Pakistaniyat. Civic कहते हैं शहरी को और कोलोक्वियली कहते हैं बोल चाल से।
तो कुछ जगहों पर वो शहरी शनाख्त की शक्ल अख्तियार करते हैं, मिसाल के तौर पर कराची में, और दूसरी जगहों पर ज़्यादा जारहाना कौमी शनाख्त या जिसे हम बोल चाल में पाकिस्तानियत कहते हैं। It is conceivable that provincial identities weaken as people's ideas about their culture and what it is represented by changes. Conceivable कहते हैं काबिल फ़हम को। तो यहाँ पे बात ये हो रही है कि ये बात काबिल फ़हम है सॉरी कि सूबाई शनाख्त कमज़ोर पड़ती है क्योंकि लोगों की अपनी सकाफ़त जो सकाफ़त है, सकाफ़त के बारे में ख़यालात और इसकी नुमाइंदगी किस चीज़ से होती है, इसमें तब्दीलियाँ आती हैं। It is also conceivable that a party with an administrative proposal to create 38 provinces wins a popular mandate for it at some uh, point down the line. ये बात भी काबिल फ़हम है कि अठतीस सूबे बनाने की इंतज़ामी तजवीज़ रखने वाली जमात किसी वक्त इसके लिए मकबूल मैंडेट जीत लेती है। But regardless of its current intellectual merit we are likely not there yet. लेकिन इसकी आ, लेकिन इसकी मौजूदा फ़िक्री काबिलियत की इससे कता नज़र हम अभी तक वहाँ नहीं हैं। A more palatable path forward in present is to push for for greater devolution through local governments within the four existing provinces. Devolution कहते हैं मुंतकली को, और इसका मतलब ये हुआ कि मौजूदा दौर में आगे बढ़ने का एक ज़्यादा काबिल अमल रास्ता चार सूबों चार मौजूदा सूबों में मुकामी हुकूमतों के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा मुंतकली के लिए ज़ोर देना है। And that's it for today. Thanks for watching.